हरे कृष्णा, uttam ayurveda में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं गोखरू या फिर गोक्षुर के औषधि गुण तथा लाभ के बारे में। गोखरू गाय के खुर के समान इनके कंटक तथा चने के पत्ते के जैसे इनके पत्ते होते हैं, इसलिए इन्हें गोखरू कहते हैं। गोखरू का फल, पत्ता और तना आयुर्वेद में औषधि के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। ये उन जड़ी बूटियों में से एक है जो वात, पित्त, कफ तीनों को नियंत्रित करती है। आयुर्वेद में गोखरू को स्वाद में मधुर, स्निग्ध, पचने में भारी और शीत बताया गया है। ये वात, पित्त शामक, कफवर्धक, बल्य, बस्ती शोधक, दीपन इन गुणों से युक्त बताया गया है। तो आइए जानते हैं इसके उपयोग और फायदे। गर्भाशय शूल या फिर यूटेरस के दर्द में गोखरू के फल बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। पाँच ग्राम गोखरू का फल, पाँच ग्राम काली किशमिश और दो ग्राम मुलेठी, इन सभी को पीसकर सुबह शाम सेवन करने से गर्भाशय के दर्द में राहत मिलती है। गोखरू शरीर में बढ़े हुए यूरिक एसिड को कम करता है। इसके लिए गोखरू चूर्ण, सोंठ चूर्ण, मेथी का चूर्ण तथा अश्वगंधा का चूर्ण बराबर मात्रा में मिलाकर पाउडर बनाकर सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ सेवन करने से ब्लड में यूरिक एसिड कम होता है, जिससे गठिया और सूजन की समस्या में भी आराम मिलता है। पथरी में गोखरू के प्रयोग। जिन्हें भी पथरी की शिकायत है, कई बार ऑपरेशन के बाद भी दोबारा फिर से हो जाती है, तो ऐसे में गोखरू के पंचांग, छाल, त्वक, मूल, फल, फूल को मिलाकर उबालकर काढ़ा बनाकर सुबह शाम लेने से पथरी में आराम मिलता है, पथरी को जड़ से मिटा देता है। साइटिका तथा कमर दर्द में गोखरू के प्रयोग। गोखरू चूर्ण और सोंठ चूर्ण का काढ़ा प्रतिदिन सुबह शाम लेने से साइटिका और कमर दर्द में राहत मिलती है। बहुमूत्रता को दूर करती है गोखरू चूर्ण। जिनको भी बार बार पेशाब आने की समस्या है, खासकर बड़े बुजुर्गों में यह समस्या रहती है, तो ऐसे में गोखरू का पंचांग और काले तिल को बराबर मात्रा में मिलाकर पाउडर बनाकर सुबह शाम सेवन करने से बहुमूत्रता, दर्द व जलन में राहत मिलती है। तो आप सभी इस तरह से प्रयोग करके देखिए और स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।